Hello students, I am Kalpana Mishra and welcome back to our YouTube channel. Students, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं क्लास टेंथ के long questions इंपॉर्टेंट। तो बेटा आपके लॉन्ग क्वेश्चन तीन चैप्टर से आने हैं, metal non metal chapter three, चाहे पंजाबी मीडियम हो चाहे इंग्लिश मीडियम हो, सभी का चैप्टर नंबर सेम है। अकॉर्डिंग टू मैं ओल्ड बुक बताऊंगी और न्यू बुक दोनों ही। Chapter three metal non metal, chapter number eight reproduction in animals and plants, और उसके बाद जो है आपका चैप्टर नंबर जो है twelve electricity. According to old book chapter number eight and twelve, according to new book chapter number seven and eleven, ठीक है। और चैप्टर नंबर थ्री सब में सेम है। तो यहाँ से आपको लॉन्ग क्वेश्चन आएगा। लॉन्ग क्वेश्चन के लिए मैंने कुछ इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन निकाले। तो यहाँ से जो मीडियोकर या वीकर बच्चे हैं वो सारे कर सकते हैं। वैसे तो मेरा आ, मतलब श्योरिटी है कि यहीं से लॉन्ग क्वेश्चन आ जाएगा, पर जो मेरिटोरियस हैं उनके अलावा, इन क्वेश्चनों के अलावा अगर आपको और भी क्वेश्चंस आते हैं तो वो उनको भी पढ़ के जाए, ठीक है। और मीडियोकर वीकर तो यही कर लें, बहुत हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो है चैप्टर नंबर थ्री से हम ले लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना। हमारे टेलीग्राम, व्हाट्सअप और Instagram लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, उसको भी ज्वाइन करना, ठीक है। बाकी और भी Sample Paper मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगी। एक बार आप क्लास टेंथ की structure of paper की प्लेलिस्ट चैनल पे जाके चेक कर सकते हो, ठीक है। तो फर्स्ट जो है question, differentiation between metal and non metal. मतलब आज तक का रिकॉर्ड है कि ये क्वेश्चन हमेशा बोर्ड के एग्जाम में आया ही आया है फाइव मार्क्स में, ठीक है। अब यहाँ से ये क्वेश्चन आपको दो तरीके से आ सकता है, या तो वो आपसे सिर्फ केमिकल प्रॉपर्टीज़ पूछ लें या फिर आपसे वो फिजिकल प्रॉपर्टी पूछ लें, या तो आपको बोल दें कि दो केमिकल लिखो और तीन फिजिकल लिखो। मतलब एक किसी भी तरीके से आपको ये क्वेश्चन मोल्ड करके पूछ सकते हैं, ठीक है। या फिर सिंपली आ जाएगा कि difference between metal and non metal. तो जब तो स्पेशली वो आपको दे दे कि केमिकल प्रॉपर्टी में डिफरेंस लिखो तो आपने केमिकल प्रॉपर्टी में डिफरेंस लिखना है, बोले फिजिकल में लिखना तो फिजिकल में लिखना है, दोनों को अलग अलग बोला है दोनों को अलग अलग लिखो। और सिंपली अगर आ गया कि मेटल नॉन मेटल में डिफरेंस लिखो तो आपने फिर भी आपने केमिकल और फिजिकल प्रॉपर्टी लिख करके उसके डिफरेंस लिखने हैं, ठीक है। तो ये अच्छे आपके प्रेजेंटेशन शो करता है। तो सबसे पहले अभी तक मैं आज आपको यही बोलूँगी, आज तक मेरे मुझे सोलह सत्रह साल हो गए पंजाब बोर्ड में पढ़ाते हुए, तो ये क्वेश्चन हमेशा आया है, ठीक है। वो आपका बैड लक हो कि ना आए, इसलिए और भी क्वेश्चंस करके जाना, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, आ, अब आप बोलोगे कि ma'am meaning of malleability and ductility, इतना छोटा सा क्वेश्चन फाइव मार्क्स में कैसे आएगा, बहुत सारे बच्चे बोलते हैं ना, ठीक है। तो ये कैसे आता है बेटा, आपको ये क्वेश्चन आ जाएगा, यहाँ पे आपको दो पार्ट दे देंगे, ए और बी पार्ट। अब आपका क्या होगा, ये दो नंबर का इस पार्ट को कर देंगे, इस पार्ट को तीन नंबर का हो तो टोटल फाइव हो जाएगा ना, ठीक है। मान लो फॉर एग्जांपल यही दोनों क्वेश्चन आ गए, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, और आ जाएगा, और और में क्वेश्चन नंबर वन के साथ ये दूसरा, चाहे तो आप ये वाला क्वेश्चन कर लो, और में अगर करोगे तो आपको ये ए और बी दोनों करना पड़ेगा।
समझ आ गई मेरी बात? ठीक है, इस तरीके से ये छोटे क्वेश्चन भी आ जाते हैं, तो इनको भी कर लेना। Explain meaning of malleability and ductility और why is the sodium kept immersed in kerosene oil, ठीक है। उसके बाद अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये जब कोविड आया था ना उसके एक साल पहले की बात बता रही हूँ मैं, उसके पहले ये क्वेश्चन आपका लॉन्ग में आया था। राइट इलेक्ट्रॉनिक, हाँ ये डॉट है, ठीक है, electronic dot structure of the sodium, oxygen and magnesium. उसके बाद इसकी फॉर्मेशन भी शो करनी है आपको एन ए टू ओ की बना के और M G O two, M G O की बनाकर। उसके बाद इसका इलेक्ट्रॉन्स जो है कितने आयन्स इसमें प्रेजेंट है वो भी लिखना है, ठीक है। तो ये पूरा पाँच नंबर का क्वेश्चन आ चुका है पहले बोर्ड में, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को भी कर लेना, बहुत ईजी है, ठीक है। उसके बाद जैसे मैंने कहा दो नंबर तीन नंबर पार्टीशन में आ जाता है, तो ये क्वेश्चन भी आ जाता है कई बार। मिनरल और ऑर्गेनिक में डिफ-, डिफाइन करना है। उसके बाद what are amphoteric oxide and why ionic compound have high melting point and what are alloy, ठीक है। उसके बाद गिव द रीज़न, आपको एक गिव द रीज़न क्वेश्चन है ना, पॉइंट्स है उसमें तीन चार पॉइंट्स है, तो वो पॉइंट्स वाले भी क्वेश्चन कर लेना, ठीक है। तो ये तो चैप्टर नंबर थ्री के लॉन्ग क्वेश्चन हो गए, तो जिसमें से मैंने that श्योर आपको मेटल नॉन मेटल बोला हुआ है, बट ये क्वेश्चंस भी बहुत बड़े नहीं है, छोटे छोटे ही हैं, इनको भी कर लेना कि अगर बाई चांस ना आया कोई क्वेश्चन तो चॉइस में आप इसको कर सको, ठीक है। <coughs> सॉरी। उसके बाद आ जाता है हमारा, हमारा जो है अगला चैप्टर है, चैप्टर नंबर एट है reproduction according to old book, अगर न्यू बुक है तो चैप्टर नंबर सेवन, ठीक है। तो वहाँ से मैं आपको जो श्योर वाला क्वेश्चन है वो बता रही हूँ, हर साल फ्लावर आया है, हर साल आया है, ठीक है। फिर वही बोल रही हूँ, अगर बैड लक हुआ नहीं आया तो, इसलिए हमें और भी क्वेश्चन साथ में करने हैं। कौन कौन सा करना है, एक्सप्लेन द, अच्छा ये फ्लावर वाले में प्रॉपर अपने डायग्राम भी और एक्सप्लेन भी, कई बार सिर्फ डायग्राम आ जाता है दो नंबर में, कई बार पूरा क्वेश्चन ही पाँच नंबर में आ जाता है, है ना। तो दोनों चीज़ें आपको पता होना चाहिए। Female reproductive system with diagram पूरा एक्सप्लेन करना है, male reproductive system with diagram पूरा एक्सप्लेन करना है। उसके बाद है different mode of asexual reproduction, जिसमें आपको बाइनरी फिजन, मल्टीपल फिजन, ठीक है, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, फ्रेगमेंटेशन, रीजनरेशन, सारा कुछ आपको पॉइंट टू पॉइंट दो दो तीन तीन लाइन लिखकर सारा डायग्राम बना के एक्सप्लेन करना है। तो कई बार ये क्वेश्चन भी आ जाता है, तो इसको भी स्किप नहीं करना है आपने। उसके बाद है अगला, what are the changes that occur in boys and girls at time of the puberty, ठीक है, प्यूबर्टी के टाइम में बॉयज़ और गर्ल्स में कौन सी चेंजेस होती है, ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद contraception, different method of the contraception, ये भी आ जाता है क्वेश्चन, तो इसको भी अच्छे से करना है। उसके बाद है difference between pollination and fertilization और difference between sexual and asexual reproduction, ठीक है। तो इन क्वेश्चनों को बिल्कुल स्किप मत करना है, इतने कर लेना, ठीक है। आज आप यही करो कि आप लॉन्ग क्वेश्चन खत्म कर लो, टू और थ्री मार्क्स वाले कर, कर लेना, ठीक है।
उसके बाद चैप्टर आ जाता है हमारा 12 अकॉर्डिंग टू ओल्ड बुक और according to new book chapter number 11 electricity. यहाँ से भी आपका 5 नंबर का एक क्वेश्चन आएगा, साथ में चॉइस आएगी। तो फर्स्ट क्वेश्चन है what is Ohm's law and how can it be verified. पूरा ओम्स लॉ लिख के उसको वेरीफाइड करके डायग्राम बना के तब आपको ये पूरे 5 नंबर मिलेंगे, ठीक है। तो इसको बहुत अच्छे से कर लेना, वैसे तो ये आ जाता है कई बार क्वेश्चन, नहीं भी आता है, ठीक है। तो और भी क्वेश्चन हम देख लेते हैं। एक क्वेश्चन है what is the equivalent resistance when various resistor are connected in series, ठीक है। क्वेश्चन ये घुमा फिरा के आ जाता है, बस आपको ये देखना है कनेक्टेड इन सीरीज, सीरीज को आपको क्या करना है, डेरिवेशन कर देना है, पूरा फॉर्मूला ड्राइव कर देना है, ठीक है। कई बार ये क्वेश्चन मोल्ड करके आ जाता है ना, बच्चे समझ नहीं पाते। उसके बाद आगे आपका इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस सेम वही क्या हो जाएगा, पैरेलल, पैरेलल या सीरीज में से वैसे क्वेश्चन आ ही जाता है, ठीक है, बट आप ये सारे करके जाना। उसके बाद एक आपका न्यूमेरिकल है, ये भी कई बार 5 नंबर में आ जाता है, तो फ्री के 5 नंबर है, बहुत ईजी न्यूमेरिकल है कि what is the highest and lowest resistance can be secured by the combine of 4 coil of the resistance 4 ohm. यहाँ पर ओम का साइन बनाना मेरे लिए मुश्किल हो रहा था, 4 ओम, ठीक है, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया है, तो आप देख लेना 4 ओम, 8 ओम, 12 ओम और 24 ओम। सिंपली आपको इसको क्या करना है, हाईएस्ट और लोएस्ट रेसिस्टेंस इसका निकालना है, ठीक है। तो आपने अगर साइंस को अच्छे तरीके से पढ़ा होगा तो आपको पता होगा मैं क्या बोल रही हूँ। नेक्स्ट है on what factor does resistance depend on, ठीक है, और साथ में रेसिस्टिविटी की जो है डेफिनेशन भी आ जाती है इसमें, तो वो भी इंक्लूड कर लेना। तो ये तो आपके मैंने सारे लॉन्ग क्वेश्चन तीनों चैप्टर के बता दिए। आई होप वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हुई हो, तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, और भी Sample Paper मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगी। ओके स्टूडेंट्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.